mumbai university में आपको एडमिशन नहीं मिलेगा अगर आप कंप्लीट प्रोसेस नहीं करोगे mumbai university का ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन फॉर्म। तो इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि अभी आपका जो है Admission process स्टार्ट है, तो आपसे ये गलती ना हो, क्योंकि अगर आप ये गलती करोगे, अगर आप प्रोसेस कंप्लीट नहीं करोगे तो फिर आपका एंड में एडमिशन नहीं होगा, तो आपका पूरा एक साल बर्बाद हो जाएगा। तो आपका पूरा एक साल बर्बाद ना हो इसलिए जो है ये वीडियो पूरा ध्यान से देखना। पहले मैं प्रोसेस के बारे में बताऊंगा, कंप्लीट प्रोसेस क्या है। और कुछ स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम हो रहा था कि जब हम लोग टेंथ एंड ट्वेल्थ का मार्क्स डालते हैं तो आगे कंप्लीट सेव नेक्स्ट पे करते हैं तो आगे कंप्लीट नहीं हो रहा है, प्रोसेस नहीं हो रहा है, तो उसका क्या सॉल्यूशन है तो वीडियो के लास्ट में मैं बात कर लूंगा। mumbai university में एडमिशन लेने के लिए सबसे पहला जो प्रोसेस है वो है ऑनलाइन डिजिटल रजिस्ट्रेशन। तो उसके ऊपर हमने एक डिटेल वीडियो बनाया है, उसके अंदर मैंने समझाया था कि कैसे स्टेप बाय स्टेप आपको पूरा यूनिवर्सिटी का फॉर्म भरना है। इस साल का नया वेबसाइट है University of Mumbai का, बट आप उसमें फॉर्म कैसे फिल कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें हमने एक्सप्लेन किया है। वो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में या राइट या लेफ्ट में आई बटन में आ रहा होगा, वो क्लिक करके आप जाके देख सकते हैं। अगर आपने फॉर्म कंप्लीट कर दिया है Online process का, तो नेक्स्ट प्रोसेस क्या करना है। अब आपने पूरा Online process कंप्लीट कर दिया है मेरा वीडियो दोनों दो वीडियो देखने के बाद, अब आपको क्या करना है, मान लीजिए आपने वहां पे प्रेफरेंस सेलेक्ट किया होगा। मैं जब भर रहा था तो मैंने पांच कॉलेज का प्रेफरेंस लिया था, ठीक है। अब उसमें से मान लीजिए फर्स्ट प्रेफरेंस, मतलब आप चाहते हो कि उसी कॉलेज में मेरा एडमिशन हो, तो आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे आपने जो है एस के सुमैया का फॉर्म भरा है या आरजे कॉलेज का फॉर्म भरा है या जो है विवेकानंद कॉलेज का आपने फॉर्म भरा है या कोई जो है खालसा कॉलेज का फॉर्म भरा है, एच आर का college, C M college, Sophia college, Jai Hind college, कोई भी कॉलेज का आपने फॉर्म भरा है, उस कॉलेज की वेबसाइट पे आपको विजिट करना है। और उस कॉलेज की वेबसाइट ऑफिशियल वेबसाइट है, जितने भी कॉलेजेस सारे सारे कॉलेजेस की ऑफिशियल वेबसाइट मिलेगी आपको। उस कॉलेज की ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करना है और वहाँ पे देखना है कहीं पे जो है एफ वाई का मतलब First Year डिग्री का एडमिशन का उनका नोटिस आया है क्या। तो अब इसमें क्या हो रहा है कि जैसे मान लीजिए अगर 200 कॉलेजेस है मुंबई में, तो 200 कॉलेजेस में से 50 कॉलेजेस ने एडमिशन स्टार्ट कर दिया है, लेकिन 150 कॉलेजेस ने एडमिशन नहीं स्टार्ट किया है। तो अभी तक कुछ कॉलेजेस ने एडमिशन स्टार्ट कर दिया ऑनलाइन, कुछ कॉलेजेस ने अभी तक एडमिशन नहीं स्टार्ट किया है। तो आपको क्या करना है, आपका डिजिटल रजिस्ट्रेशन होने के बाद उस कॉलेज की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, देखना है अगर एडमिशन स्टार्ट है तो वहाँ पे आपको वापस से न्यू फॉर्म भरना पड़ेगा। और वापस से हो सकता है वहाँ पे पाँच से छः प्रोसेस है जिसमें वापस से आपका पूरा पर्सनल डिटेल, आपका एकेडमिक डिटेल, आपका जो है फोटो, सिग्नेचर, सारी चीज़ें वापस से जो है कॉन्टैक्ट डिटेल, सारी चीज़ें वापस से मांगे, वापस से वहाँ पे फिल करना पड़ेगा। लेकिन एक चीज़ याद रखना, वहाँ पे एक चीज़ और मांगेगा, प्री रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन फॉर्म। तो प्री रजिस्ट्रेशन जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपको कहाँ से मिलेगा, जो आपने ऑनलाइन रजिस्टर किया है mumbai university में, जब आप लॉगिन करोगे तो लेफ्ट साइड में या ऊपर साइड में जो है आपके नेम के नीचे जो है रजिस्ट्रेशन नंबर, इनरोलमेंट नंबर मिलता है।
वो नंबर्स आप क्या कर सकते हो, वहाँ पे यूज़ कर सकते हो, जिससे उस कॉलेज को जो है पता चलेगा कि आपने जो है इस पर्टिकुलर जो डिटेल्स आपका रहेगा वो फेच हो जाएगा उनके साथ, ठीक है। तो अब जो है ये आपने पहला कंप्लीट क्या किया process कि आपने प्री रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर दिया mumbai university का, फिर आपने उस कॉलेज की वेबसाइट पे गया, वहाँ पे कॉलेज की वेबसाइट पे ऑनलाइन रजिस्टर था तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपने कर दिया, फॉर्म फिल कर दिया, वहाँ पे कुछ फीस पेमेंट रहेगा वो भी आपने कर दिया, ठीक है। अब आपने ये दोनों process कंप्लीट कर दिया है। उसके बाद क्या, उसके बाद क्या होगा कि जब लिस्ट आएगा तो लिस्ट में आपका नेम अपीयर होगा। इस साल का जो है थोड़ा सा process में चेंज हुआ है क्योंकि नया वेबसाइट आया है तो उसमें बहुत सारे ग्लिच हैं, ठीक है। धीरे धीरे हो सकता है वो यूनिवर्सिटी वाले करेक्ट करें, क्योंकि हर स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम हो रहा है, चाहे वो ओबीसी अगर वो डाल रहा है तो उसमें कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, ईयर का, सर्टिफिकेट का, इनकम का उन्होंने ऐड किया है, कंपलसरी नहीं किया है, जो जनरल में कर रहा है उनको भी वो दिखा रहा है, तो बहुत सारी मिस्टेक्स हैं, बट वो धीरे धीरे यूनिवर्सिटी करेक्ट करेगा एक एक दो दिन में, ठीक है। और अगर ऐसा पॉसिबल रहेगा तो एक दो दिन एक्सटेंड भी कर सकता है यूनिवर्सिटी अपना एडमिशन। इसलिए आप घाई नहीं करो, आप आराम से सारा इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करो, फिर उसके बाद जो है एकदम आराम से फॉर्म फिल करो दोनों process, ठीक है। और तीसरा आप काम क्या कर सकते हो, तीसरा ये कर सकते हो कि आप जिस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो उस कॉलेज में आप एक बार जाके अच्छे से ऑफिस में इंक्वायरी करो, क्योंकि बहुत सारे कॉलेजेस में जो बैठते हैं इंक्वायरी पे सॉल्यूशन देने के लिए, आंसर देने के लिए, वो उनको उतना नॉलेज ही नहीं होता है। तो आप उनके डिपार्टमेंट में पर्टिकुलर जाइए, ठीक है। जैसे कॉमर्स का डिपार्टमेंट है, साइंस का डिपार्टमेंट है, आर्ट्स का डिपार्टमेंट है, उस डिपार्टमेंट में जाके आप इंक्वायरी करो अच्छे से, उनको पूछो कि ये मैंने फॉर्म भरा है, ये मैंने कंप्लीट कर दिया है, इसके बाद भी कोई process है क्या आपके कॉलेजेस का, तो वो आपको बताएंगे process. वैसे तो मोस्टली ऑनलाइन कर दिया तो उसमें हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाता है, फिर भी जो है आप उनसे वापस से इंक्वायरी कर सकते हो ताकि आपका लिस्ट में नेम अपीयर हो, ठीक है, तब आप एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। तीसरा चीज़ जो अगर मैं बोलूँ आपको कि जब आप ऑनलाइन फॉर्म फिल करते हो तो उसमें अगर आप एक मिस्टेक करोगे तो आपका एडमिशन कैंसिल हो सकता है। जैसे मान लीजिए आपने कास्ट रिजर्वेशन में भरा, आपने फॉर्म जनरल कैटेगरी में नहीं भरा, रिजर्वेशन में भर दिया आपने, ठीक है। अब रिजर्वेशन में आपने भरा तो आपके पास हो सकता है कि इनकम सर्टिफिकेट का जो है नहीं हो, अगर आपके पास इनकम सर्टिफिकेट है तो कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। उसमें नेम जो है वो मिसमैच नहीं होना चाहिए, बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि वो अप्लाई करना पड़ता है स्कॉलरशिप बाद में। तो वो अगर आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स है तो ही आप अप्लाई करो, क्योंकि अगर आपने अप्लाई कर दिया आपको एडमिशन भी हो जाएगा, लेकिन अगर आप डॉक्यूमेंट्स नहीं सबमिट करोगे तो आपकी सीट जो है, आपका एडमिशन जो है at the end of day वो कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि आपके पास नहीं है। जैसे मान लीजिए हम लोग को ऑप्शन पूछता है ना कि फ्रीडम फाइटर है या एक्समैन है, तो अगर वहाँ पे आपने ये सेलेक्ट कर दिया और फिर फॉर्म भरा तो आपका एडमिशन हो जाएगा, लेकिन वो उस यस की वजह से जो है आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि आपके पास कोई प्रूफ ही नहीं है।
ठीक है। हाँ, आपके अगर फैमिली में, आपके जो है फैमिली में कोई है गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो आप वहाँ पे टिक करो तो सही है। तो आप छोटी छोटी मिस्टेक्स मत करना। हाँ देखो, नाम का अगर आप मिस्टेक करोगे तो वो चेंज हो जाएगा, आपका डेट ऑफ बर्थ करोगे वो भी चेंज हो जाएगा, ठीक है, आपका मार्क्स का मिस्टेक करोगे वो भी चेंज हो जाएगा, सीट नंबर करोगे वो भी चेंज हो जाएगा। लेकिन ये जो मिस्टेक्स है, जैसे आप उसमें लिखा है कि भाई गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, फ्रीडम फाइटर, अगर वो येस कर दिए तो उसकी वजह से एडमिशन कैंसिल होगा। रिजर्वेशन में भरे अगर आपके पास डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं है, फुल डॉक्यूमेंट जितना वो बता रहा है, अगर वो डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं है कॉलेज के हिसाब से तो वो एडमिशन कैंसिल कर सकता है, ठीक है। इसके ऊपर जो है और आपके जो भी क्वेश्चंस होंगे कमेंट कर दो इस वीडियो के अंदर। मैं क्या करूंगा, एक नया वीडियो बना दूंगा। जब तक आपका एडमिशन ना हो तब तक हम जो है हम आपके साथ हैं। क्वेश्चंस कुछ भी हो कमेंट सेक्शन में करो। मैंने व्हाट्सअप पे रिप्लाई करना चालू कर दिया, कल से मैं बहुत भर भर के जितने लोगों को रिप्लाई कर पा रहा हूँ सबको रिप्लाई कर रहा हूँ। कुछ कुछ लोगों के जो है जो है वीडियो कॉल पे मैं उनके फॉर्म देख के वो फॉर्म फिल करवा दे रहा हूँ, ठीक है, जो भी उनके प्रॉब्लम से सॉल्व कर रहा हूँ। तो आपके भी अगर कुछ प्रॉब्लम्स है तो मेक श्योर करना कि कमेंट कर दो, या जो भी प्रॉब्लम है मैं पूरी कोशिश करूंगा मेरा टाइम यूटिलाइज करके आपको हेल्प करने की, ठीक है, ताकि आपका एडमिशन हो जाए। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आ रहा होगा कि जब हम लोग प्रोसेस करते हैं टेंथ एंड ट्वेल्थ का डिटेल प्रोसेस करके तो आगे नहीं जाता है। तो उसका एक सिंपल है कि अगर आप मैथ स्टूडेंट हो तो आपका प्रोसेस हो जाएगा, लेकिन अगर आप मैथ स्टूडेंट्स नहीं हो, कॉमर्स स्टूडेंट हो या आर्ट्स स्टूडेंट हो, ये हो सकता है कि वहाँ पे जो है आपका प्रोसेस नहीं हो रहा है। तो आप क्या करो, वहाँ पे लिखा रहता है have you applied with math, ऐसा करके लिखा रहता है कि आपका मैथमेटिक्स था क्या ट्वेल्थ में। तो वहाँ पे आपको क्या करना है, येस सेलेक्ट करना है। येस सेलेक्ट करने के बाद पूरा ध्यान से सुनो, येस जब आप सेलेक्ट करोगे तो येस सेलेक्ट करने के बाद वहाँ पे ऑप्शन आएगा मार्क्स ऑब्टेन इन मैथ और टोटल मार्क्स। तो वहाँ पे आप क्या करोगे, तीन जीरो डाल देना दोनों कॉलम में, और थर्ड कॉलम में जहाँ पे सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है वहाँ पे भी तीन जीरो करो और उसको टैप करोगे, लेकिन सबमिट नहीं करना, सबमिट नहीं करना। सिर्फ आपने क्या किया, यस सेलेक्ट किया, वहाँ पे जीरो डाला और जीरो डाला, वापस से तीनों जगह तीन तीन जीरो डाल दिया। अब वहाँ पे ग्रीन दिखने लग गया। अब क्या करो, वापस से उसको नो सेलेक्ट करके वापस से परसेंटेज डालो, वापस से सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन जो आपने डाला था वैसे डाल दो, आपका एसटी का सब्जेक्ट्स, इंग्लिश, हिंदी, जो भी आपका सब्जेक्ट है आपने डाल दिया। फिर प्रोसेस करो तो आपका प्रोसेस हो जाएगा, ठीक है। अब मुझे कमेंट करके बताओ कि कितने लोगों ने वीडियो लास्ट तक देखा है, क्योंकि ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैंने बता दिया, ठीक है। ये इसके अगर मैं ऐसे कर रहा हूँ तो मेरा फॉर्म प्रोसेस हो रहा है, ठीक है। सो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो वापस से मैं बना दूंगा। सो मैं बहुत जल्दी जल्दी बोल रहा हूँ, बट uh, मेरा यही एम है कि आपके जो भी क्वेश्चंस है वो सारे क्वेश्चंस के आंसर्स जो है मिल जाए और आपको जो है हेल्प हो जाए। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगता है तो वीडियो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा एंड वीडियो को एक लाइक कर देना, उससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।